नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में रोजगार से संबंधित खबरों पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले PCS के जो इंटरव्यू चल रहे हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। कल दूसरा दिन था PCS के इंटरव्यू का और 116 में से 113 छात्र इंटरव्यू में उपस्थित हुए, तीन छात्र अनुपस्थित हुए। और जो कल प्रश्न छाए रहे, जो पूछे गए अक्सर छात्रों से, वो लॉकडाउन, धारा 144 और कर्फ्यू में अंतर बताओ, यह प्रश्न पूछा गया। तो तीनों में समानता होती है, लेकिन अंतर क्या होता है इसके बारे में पूछा गया उनसे। और इसके बाद अन्य प्रश्न जो साक्षात्कार में पूछे गए वो इस प्रकार है। चाइनीज ऐप को किस गूगल की तरह बैन किया गया? सिस्टम में क्या कमियां हैं जो एकाउंटर हो रहा है, इनकाउंटर हो रहा है? यूपी की सीमा किन पड़ोसी देशों से लगी हुई है? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के बारे में बताएं। गवर्नेंस और गवर्नमेंट में क्या अंतर होता है? मुख्यमंत्री के नाम के आगे श्री लगाया जा सकता है या नहीं? चार बार परियोजना खोने के बाद ईरान से कैसे होगा मधुर संबंध? वेजेटाइन साम्राज्य में कौन सी घटना घटी जिसका असर भारत भूमि पर पड़ा? सर सैयद अहमद खां के बारे में बताइए। लेबर माइग्रेशन प्रॉब्लम क्या है? कोविड नाइन्टीन में नवाचार क्या हुआ है? समाज सुधार के लिए पांच एक्ट के नाम बताइए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? भारत इसका किस क्षेत्र में बढ़िया प्रयोग कर सकता है? मोदी का फाइव डी फाइव पी क्या है? प्रारंभिक शिक्षा में सुधार हेतु उपाय बताओ। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा महिलाओं के हित में संबंधित किए गए हित, हितों से संबंधित किए गए कार्य बताओ। ग्रीन और ऑर्गेनिक टेक्नोलॉजी। ग्लोबल वार्मिंग का आप पर क्या प्रभाव पड़ा? जीडीपी इस समय क्या है? सरकार की पांच कमियों को बताओ। तो ये सारे प्रश्न पूछे गए विभिन्न छात्रों से, किसी से कुछ पूछा गया, किसी से कुछ पूछा गया। तो सब जो मसाला निकल के आया है कि ये सारे प्रश्न पूछे गए। कल जो प्रश्न पूछे गए थे उसके बारे में भी मैंने आपको कल बताया था, यानी कि परसों जो पूछे गए थे और कल के इंटरव्यू में ये प्रश्न पूछे गए। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इंटरव्यू की तैयारी आपको बहुत ही सावधानीपूर्वक करनी है, जिससे कि इस तरह के प्रश्नों का सटीक जवाब आप दे सकें, आपको उलझना नहीं है।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने विज्ञप्ति जारी कर दी है और एपीओ की परीक्षा के बारे में बता दिया गया है। प्रथम सत्र जो है साढ़े नौ से साढ़े बारह और द्वितीय सत्र दो से पाँच बजे तक उनतीस जुलाई बुधवार को होगा और तीस जुलाई को प्रथम सत्र साढ़े नौ से साढ़े बारह और द्वितीय सत्र दो से पाँच बजे तक होगा। तो इस प्रकार से परीक्षा होगी और यह परीक्षा जो अट्ठारह और उन्नीस को होनी थी, अब उनतीस और तीस जुलाई को होगी। एपीओ की मुख्य परीक्षा का परिणाम परिणाम परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया गया है और 18 की जगह उनतीस से और 30 जुलाई को यह परीक्षा होगी। दो दिन परीक्षा होगी, दोनों दिन दो शिफ्ट में परीक्षा होगी। कोरोना वैक्सीन का दावा सभी लोग कर रहे हैं। अब ऑक्सफोर्ड की तरफ से भी वैक्सीन का दावा किया गया है और अक्टूबर में आ सकती है यह वैक्सीन। पहले चरण का नतीजा 20 तक संभव है। तीसरे दौर के ट्रायल होंगे सबसे अहम। प्रक्रिया में दूसरे तीसरे चरण का ट्रायल, वैक्सीन का दूसरे और तीसरे चरण पर मनुष्यों पर ट्रायल जारी है। ब्रिटेन के साथ यह ट्रायल ब्राज़ील में और दक्षिण अफ्रीका में भी चल रहा है। दूसरे और तीसरे चरण के ट्रायल को हरी झंडी तभी मिली है जब पहले चरण में बेहतर परिणाम मिले हैं। इसी को देखते हुए वैक्सीन का निर्माण भी शुरू कर दिया गया है। तो अभी कल मैंने आपको रूस के बारे में बताया था, तो रसिया ने जो है वैक्सीन का प्रथम और द्वितीय चरण का ट्रायल कर चुका है ऑलरेडी, वो उसको तीसरे चरण का करना है, इसलिए वो वैक्सीन का निर्माण भी उसने शुरू कर दिया। तीन करोड़ वैक्सीन वो रसिया बना रही है। तो क्या पहले रसिया लेकर आएगी ये वैक्सीन या कोई और लेके आएगा? रसिया अभी आज तक की जो न्यूज़ है उसके हिसाब से तो रसिया ये वैक्सीन लेकर सबसे पहले आने वाला है। PCS इंटरव्यू ही सभी समाचार पत्रों में छाया हुआ है। यहाँ भी पूछा गया वही कि सीएम के नाम के आगे श्री लगाएं या ना लगाएं। बाकी अन्य प्रश्न जो पूछे गए उनके बारे में यहाँ पर भी वही बताया गया है और ये सारे प्रश्न वही हैं जो मैंने आपको बताए। उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए अभ्यर्थियों ने फॉर्म में संशोधन की मांग की है और इसके लिए छात्रों ने परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के फॉर्म में गलती करने वाले अभ्यर्थियों ने गुरुवार को बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय प्रदर्शन कर त्रुटि संशोधन की अनुमति मांगी। रोहित तिवारी मिर्जापुर, प्रयागराज से राहुल तिवारी, अमर बहादुर, तुषार, आशुतोष एवं ललित ने ललितपुर से निशा परवीन आदि कार्यालय पहुंचे, लेकिन सचिव से मुलाकात नहीं हो सकी। सचिव से 18 जुलाई को मिलने का आश्वासन लेकर लौट गए। वहीं दूसरी ओर माध्यमिक विद्यालयों में बैकलॉग पदों को भरने भरने, लंबित साक्षात्कार शुरू करने, चयन अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित करने, TGT PGT जीव विज्ञान की परीक्षा आयोजित कराने की मांग को लेकर छात्रों ने उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर प्रदर्शन किया। तो टीजीटी पीजी वालों ने भी प्रदर्शन किया और उनहत्तर हज़ार भर्ती वाले मिलने के लिए गए थे, लेकिन इनकी मुलाकात नहीं हो पाई।
उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती निरस्त करने के लिए पोस्टर वार शुरू हो गया है। अभ्यर्थियों की ओर से पोस्टर वार में शिक्षक भर्ती में भ्रष्टाचार के खिलाफ न्याय मोर्चा से जुड़े छात्रों ने भर्ती परीक्षा रद्द करने, सीबीआई जांच कराने की मांग को लेकर शहर पश्चिम में लग, ल, शहर पश्चिम में लगाकर लोगों को जागरूक करने का अभियान शुरू कर दिया है। अभियान चलाने वालों ने पोस्टर के माध्यम से भ्रष्टाचार में लिप्त दोषियों को गिरफ्तार करो, भ्रष्टाचार के जिम्मेदार शिक्षा मंत्री इस्तीफा दें की मांग की है। न्याय मोर्चा उत्तर प्रदेश संयोजक सुनील मौर्य ने कहा कि भ्रष्टाचार में लिप्त पाए गए मायापति दुबे व चंद्रमा यादव समेत तमाम आरोपी अभी तक गिरफ्त में नहीं आ सके हैं। आरोपियों को ढूंढने में एसटीएफ नाकाम क्यों हो जा रही है? सरकार कानून का राज स्थापित करने की बात करती है, लेकिन अभी तक शिक्षक भर्ती में भ्रष्टाचार के आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। एक और बड़ी खबर आ रही है कि रूस ने कोरोना वैक्सीन के शोध से संबंधित सूचनाएं ब्रिटेन, अमेरिका और कनाडा ने आरोप लगाया है कि ये चुराई गई हैं उस पर शोध से संबंधित सूचनाएं। और लंदन की से देखिए न्यूज आ रही है, ब्रिटेन, अमेरिका और कनाडा ने रूस पर कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के निर्माण से जुड़े शोध की जानकारी, जानकारियों को चोरी करने की कोशिश का आरोप लगाया है। वहीं रूस ने इस आरोप का खंडन किया है। तीनों देशों ने कहा है कि ए पी टी उनतीस नाम का डेटा हैकिंग ग्रुप इसी खुफिया, रूसी खुफिया सेवा का हिस्सा है। वह उन संस्थाओं के डेटा पर हमला कर रहा है जो कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने की प्रक्रिया से जुड़ी हैं। रूस का यह हैकिंग ग्रुप कोजी बियर के नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रकार के आरोप रूस के ऊपर लग रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ रूस ने दावा किया है कि वो सबसे पहले वैक्सीन लेकर आएगा। तो दोस्तों ये थी आज की प्रमुख अपडेट्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट्स के साथ। धन्यवाद।